Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों इस वीडियो में मैं अपनी गाड़ी के अंदर लगाने वाला हूं Fender Liner. जैसा कि आपको मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि मेरी ड्राइवर साइड का जो टायर है उसके अंदर जो है Fender Liner नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों जो मैंने ऑर्डर किया हुआ था वो आ चुका है और आज इस वीडियो में मैं वो Fender Liner कैसे लगाना है यही बताने वाला हूँ। और ये Fender Liner की बिल्ड क्वालिटी कैसी है और ये मुझे कितने का मिला है ये मैं बताऊंगा आपको वीडियो के एंड में। और वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं नई वीडियो को अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को देख पाए सबसे पहले। और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी कर देना।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि Fender Liner ना लगाने के क्या नुकसान होते हैं। जैसे कि मेरी गाड़ी में Fender Liner अभी नहीं लगा हुआ है, तो देख सकते हो यहाँ पर जो हमारे फॉग लाइट लगी होती है बम्पर के अंदर, वहाँ तक जो टायर की मिट्टी होती है वो वहाँ तक मार कर रही है। और इधर पीछे की साइड भी मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर कितनी सारी मिट्टी लगी है और ये कहाँ तक अंदर तक ले जाती है। तो इसके लिए मैं आपको ये डोर खोल कर दिखा देता हूँ इसका। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने डोर को खोला तो देख सकते हो कितनी सारी मिट्टी हमारी यहाँ पर आ रही है, जहाँ पर हमारा ये गाड़ी का डोर कनेक्ट रहता है। तो देख सकते हो कितनी सारी यहाँ पर मिट्टी लगी हुई है। और अगर ज़्यादा दिन तक हमारा Fender Liner नहीं लगा रहता तो ये मिट्टी हमारी गाड़ी को काफ़ी नुकसान पहुंचा सकती है। और दोस्तों Fender Liner ना होने की वजह से मिट्टी कहाँ कहाँ तक मार करती है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन दोस्तों Fender Liner लगाने से पहले मैं इस गाड़ी को वॉश करा के लाऊंगा, तभी Fender Liner इसमें लगवाऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों हमारा वॉशिंग का काम शुरू हो चुका है। और जैसे ही वाटर प्रेशर ऊपर की साइड किया तो देख सकते हो कहाँ से पानी निकल रहा है। अगर Fender Liner यहाँ पर लगा होता तो ऊपर की साइड पानी नहीं आ सकता था। तो दोस्तों Fender Liner ना होने की वजह से बहुत सारे नुकसान होते हैं हमारी गाड़ी के अंदर। इसी वजह से अगर आपकी गाड़ी में Fender Liner नहीं लगा है या टूट गया है तो उसको जल्दी से लगवा लेना। तो दोस्तों ये है वो Fender Liner जो कि मुझे साढ़े तीन सौ रुपये में पड़ा है और आप भी इसे परचेज कर सकते हैं। तो ये आपको बुडमो पे मिल जाएगा बड़े आसानी से। और दोस्तों यहाँ पर मुझे इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी लगी है देखने में। और एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर कुछ होल तो आपको इसमें मिल जाएंगे और कुछ होल आपको खुद ही करने पड़ेंगे। यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि ये होल यहाँ पर हुआ है और ये वाला नहीं हुआ है, तो इनको हमें खुद ही करना पड़ेगा। और दोस्तों फिलहाल मैं अपने गांव में आया हुआ हूँ और ये वीडियो अपने गांव में ही शूट कर रहा हूँ। तो कुछ ऐसा दिखता है मेरा गांव। और दोस्तों अब आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। तो ये Fender Liner को लगाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, मैं यहाँ पर इस टायर के पास जैक लगाकर ही Fender Liner को यहाँ पर लगाऊंगा, क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होगा, जैक लगाने से यहाँ इसका जो टायर के बीच का गैप होता है ये वाला गैप बढ़ जाएगा और Fender Liner को लगाने में आसानी हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों जब हम Fender Liner के स्क्रू को टाइट करेंगे स्क्रू ड्राइवर से तो हमारा स्क्रू ड्राइवर इसमें अच्छे से नहीं चल पाएगा और जब जैक लग जाएगा तो वो काम करेगा अच्छे से। तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने जैक को लगा दिया है और जो टायर के बीच का गैप है वो काफ़ी हो चुका है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके अंदर जो होल करना है वो कैसे करना है। तो यहाँ पर सिंपली आपको स्क्रू ड्राइवर लेना है और ज़ोर से हाथ से इसको अंदर को पुश करना है स्क्रू ड्राइवर को घुमा घुमा के। यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ तो कुछ इस तरीके से हमारा ये होल हो जाएगा इसके अंदर। तो एक एक करके सारे होल ऐसे ही कर लेने हैं। और दोस्तों ये वाला होल आप स्क्रू ड्राइवर से नहीं कर पाओगे क्योंकि दोस्तों यहाँ से हमारा Fender Liner काफ़ी मोटा है, तो जैसे ही हम स्क्रू ड्राइवर से इसको करेंगे तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगा और हो नहीं पाएगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर ये यूज़ कर रहा हूँ एक मोटी सी कील जो कि बहुत ज़्यादा शार्प है और इसको सिंपली यहाँ पर रखकर और प्लास की मदद से इसके ऊपर हिट करना है। तो इस तरीके से ये वाला होल भी इसके अंदर हो जाएगा। और दोस्तों सारे होल यहाँ पर मैंने कर लिए Fender Liner के अंदर। और यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये वाले जो प्लास्टिक के लॉक स्क्रू देख रहे हो आप, ये वाले आपको लेकर आने पड़ेंगे मार्केट से। ये पाँच रुपये का एक मिलता है। और इधर देख सकते हो कुछ स्क्रू रखे हुए हैं और इसी के साथ ही ये मेटल के लॉक रखे हुए हैं जो कि मेरे पुराने Fender Liner में लगे हुए थे। दोस्तों इन चीज़ों की आपको जरूरत पड़ेगी Fender Liner को लगाने के लिए। और जल्दी से दोस्तों अब लगा लेते हैं हमारे Fender Liner को और इसको फिलहाल टायर के ऊपर ऐसे छोड़ देना है। और जो बम्पर के अंदर दो लॉक स्क्रू लगेंगे उनकी लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों देख सकते हो जो दो होल आपको अंदर नजर आ रहा है बम्पर के, वहां पर हमारे दो स्क्रू लॉक लगेंगे और उसके लिए हमें खोलनी पड़ेगी हेडलाइट। और हेडलाइट खोलने से पहले ये जो हमारा Fender Liner है इसको उठाकर यहाँ पर बम्पर के ऊपर रखना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर रख कर दिखा रहा हूँ। होल से होल मैच हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें लॉक स्क्रू फंसा देना है। तो उसके लिए हमें हेडलाइट खोलनी पड़ेगी। और जो लोग मेरी वीडियो पहले से ही देखते हैं तो उनको पता होगा कि हेडलाइट कैसे खोलनी है। तो यहाँ पर मैं हेडलाइट खोलना नहीं बता रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं Fender Liner ना होने की वजह से यहाँ पर कितनी सारी मिट्टी गारा यहाँ पर लगा हुआ है हेडलाइट के ऊपर। तो इधर भी ये टायर मार करता है बहुत ज़्यादा मिट्टी की और बरसात में तो बहुत ज़्यादा ही करता है। तो इसलिए Fender Liner लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है गाड़ी के अंदर। हेडलाइट खोलने के बाद इसका होल से होल मैच करना है और ये प्लास्टिक का जो हमारा लॉक स्क्रू होता है इसको यहाँ पर फिक्स करना है। तो अभी मैं सिर्फ आपको लगाकर ही दिखाया है, फिक्स नहीं किया है। तो मैं जल्दी से इसको यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ। और देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मैंने स्क्रू ड्राइवर से इसको फिक्स कर दिया है बिल्कुल, और ये हमारा प्रॉपर फिक्स हो चुका है। और इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पर जैसे ही हम बाहर आते हैं तो ये हमारा जो Fender Liner है ये एक साइड से लटका हुआ है। तो हमें क्या करना है, ये वाला इस साइड का जो सबसे लास्ट वाला स्क्रू है इसका लगा देना है। तो इसको लगाने के लिए यहाँ पर पीछे इसके लॉक लगेगा जिसके अंदर हमारा स्क्रू जाएगा। तो पहले मैं बॉडी के अंदर इसको यहाँ पर लॉक को लगा देता हूँ कुछ इस तरीके से। और इसके बाद यहाँ पर हमें एक स्क्रू लगाना है। लेकिन दोस्तों ये Fender Liner का जो होल है ये काफ़ी चौड़ा है तो स्क्रू हमारा पतला है, तो इसमें आपको एक वाशर लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं एक इसमें पत्ती लगा रहा हूँ जो कि वाशर का काम करेगी। तो इसको मैं फिलहाल यहाँ पर टाइट कर देता हूँ अच्छे से और ये वाला हमारा प्रॉपर दोनों तरफ से फिक्स हो चुका है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अंदर आना है तो ये होल से होल मैच करके यहाँ पर एक लॉक स्क्रू लगेगा, इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगा देना है और बाद में इसको स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देना है। तो दोस्तों ये वाला हमारा फिक्स हो चुका है पूरा। और इसके बाद ठीक नीचे की साइड यहाँ पर आना है, यहाँ पर हमारा ये एक स्क्रू लगेगा और इसके पीछे एक मेटल का जो लॉक मैंने आपको शुरू में दिखाए थे वो वाला मेटल का लॉक पीछे की साइड लगाकर और इस वाले स्क्रू को टाइट कर देना है प्रॉपरली। और इसके बाद यहाँ पर ऊपर की साइड आना है जहाँ पर हमारा सॉकर होता है, तो यहाँ पर भी हमारा एक लॉक स्क्रू लगेगा। तो इसका होल से होल मैच करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो मैंने ये वाला लॉक स्क्रू इसमें डाल दिया। और इसके बाद दोस्तों जो इसका स्क्रू होता है उसको यहाँ पर अंदर डालने के बाद और स्क्रू ड्राइवर से इसको जोर से टाइट कर दूंगा। तो देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से हमारा ये वाला स्क्रू भी हमारा लग चुका है। और इसके बाद ठीक नीचे की साइड आना है, यहाँ पर देख सकते हो ये एक और होल दिया गया है और इसके अंदर भी लॉक स्क्रू लगेगा। तो इसका भी होल से होल मैच करना है और सिंपली होल स्क्रू को अंदर डालकर और यहाँ पर मैं प्लास की मदद से इसको अंदर करूंगा इस स्क्रू को, क्योंकि दोस्तों काफी स्क्रू अंदर नहीं जाते स्क्रू ड्राइवर से, तो इनके ऊपर हमें चोट मारनी पड़ती है तभी ये अंदर जाते हैं। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये स्क्रू लगाना है आपको, अगर आपके पास मडगार्ड है तो वो साथ में लगा देना है इस स्क्रू के साथ। तो मेरे पास फिलहाल यहाँ पर मडगार्ड नहीं है, मैंने ऑर्डर किया हुआ है, जब वो आ जाएगा तो मैं इस स्क्रू को खोलकर यहाँ पर वो लगा दूंगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पर ये वाला स्क्रू लगा रहा हूँ और जो इसके नीचे वाला स्क्रू है वो मैं नहीं लगाऊंगा, इसीलिए क्योंकि मुझे मडगार्ड लगाना है बाद में। और दोस्तों इधर का काम तो हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब आना है हमें आगे की साइड। यहाँ पर देख सकते हो हमें तीन स्क्रू लगाने हैं, उसके बाद ही हमारे Fender Liner का काम कंप्लीट होगा। और यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों जो बम्पर के होल है और फेंडर के होल है उसमें काफ़ी फर्क आ चुका है, तो यहाँ पर वो मैच नहीं हो पा रहे हैं। मैंने काफ़ी कोशिश करी है, तो उसके लिए मैंने क्या किया है, फेंडर में अलग से एक होल बनाया है जो कि स्क्रू से आप इजीली बना सकते हो यहाँ पर। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर स्क्रू रख के और इसको बम्पर को थोड़ा सा अंदर को पुश करना है और यहाँ पर स्क्रू को टाइट कर देना है। तो ये वाला हमारा स्क्रू यहाँ पर फिट हो जाएगा, देख सकते हो कुछ इस तरीके से जैसे मैंने फिट करा है। और इसके बाद दोस्तों ठीक नीचे की साइड आना है, यहाँ पर देख सकते हो जो बम्पर का होल है और फेंडर का होल है वो मैच नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर मैं अलग से एक और होल बनाऊंगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक बारीक सा पेंच लेना है, बहुत ही शार्प वाला, और इसको यहाँ पर रखकर हल्के से प्लास से चोट मारना है और उसके बाद एक स्क्रू ड्राइवर से इसको अंदर कसना है। जब आपको लगे कि इसके अंदर होल हो गया है तो इस वाले स्क्रू को बाहर निकाल लेना है और जो मेन स्क्रू है उसको यहाँ पर लगाकर और बम्पर को पुश करके इसको यहाँ पर कस देना है। ठीक है दोस्तों, अब हमारा Fender Liner पूरा प्रॉपर तरीके से लग चुका है और जो मेरी हेडलाइट है मैं उसको भी बंद कर देता हूँ।
और दोस्तों अगर आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर मुझे मैसेज कर सकते हो और मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी के अंदर Fender Liner को कुछ इस तरीके से लगा सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।